हेलो एवरीवन, अगर आप इफ्तार के लिए कोई ऐसी रेसिपी चाहते हैं जिसमें टाइम भी बहुत कम लगे और बहुत आसानी के साथ बन जाए और उसके साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा मज़ेदार, टेस्टी और चटपटे हों, तो आप मेरी ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। बहुत कम मसालों के साथ बहुत आसानी के साथ बनने वाली रेसिपी है, पर होती बहुत मज़ेदार है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने प्याज ले लिया है, तो ये 250 ग्राम प्याज है और इसे मैंने लंबाई में ही देखिए बारीक बारीक से कट कर लिए हैं। इसे लच्छों में कट करना है, बहुत बारीकी के साथ कट करना है। तो यहाँ पर प्याज मैंने कट करके रख लिए हैं। अब इन प्याज को एक बड़े बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर देते हैं और अब हमें इसमें डाल देना है कुछ मसाले, जिसमें सबसे पहले इसमें नमक डाल देते हैं। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। उसके बाद वन टेबल स्पून भरकर यहाँ पर कुटी हुई धनिया डाल दिया है मैंने। वन टेबल स्पून ही यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च डाल दिया है। वन टीस्पून ज़ीरा डाल दिया है और वन टीस्पून ही यहाँ पर मैंने चाट मसाला डाल दिया है और अजवाइन मैंने हाफ टी स्पून डाल दिया है। तो इस तरह से इसे मसल कर डाल दें और साथ ही यहाँ पर वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देना है। और अब सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से प्याज में मिला लेना है और प्याज को मसल मसल के इसके जो लच्छे हैं जो एक दूसरे में जुड़े हुए हैं उसे हमें तोड़ लेना है, अलग कर लेना है। तो ये देखिए बढ़िया से मसाले लगा दिए हैं। अब इसे 10 मिनट के लिए इसी तरीके से रख देते हैं। और अब मैंने यहाँ पर चार अंडे ले लिए हैं बॉईल करके और अंडों को हमें कट कर लेना है। तो एक अंडे में चार टुकड़े ले कर लेने हैं और आप अंडे जैसे भी आपको ज़रूरत हो उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो अंडे सारे कट करके रख लिए हैं। अब प्याज देखते हैं। तो ये देखिए प्याज ने थोड़ा पानी छोड़ दिया है और प्याज हमारी सॉफ्ट भी हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं हरी धनिया के पत्ते और साथ ही यहाँ पर हमें डाल देना है, ये मैंने बेसन ले लिया है और आधा कप ये भरकर है बेसन। और इसी के साथ इसे थोड़ा सा कुरकुरा बनाने के लिए हम चावल का आटा ऐड कर देते हैं। तो आधा कप मैंने बेसन लिया है, उसका आधा मैंने चावल का आटा लिया है। तो जितना भी बेसन डालना है उसका आधा चावल का आटा हमें ऐड कर देना है। अगर चावल का आटा ना हो तो आप मिक्सी में नॉर्मली चावल लेकर उसे पीस सकते हैं और इसे अच्छी तरीके से हमें इसमें मिला लेना है। तो पहले हमें पानी नहीं ऐड करना है, बगैर पानी का देखिए मैंने इसे मिलाया और ये काफ़ी थिक है। तो इसमें थोड़ा सा पानी के छींटे मारना है एक बार ही इस तरीके से बस, और इसी के अंदर ही हमें इसे जो है मिलाना है ताकि ये एक जो पकौड़ों का जैसा बैटर हम तैयार करते हैं बस उसी तरीके से इसे हमें कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं रखना है। तो आप देख सकते हैं मीडियम सा ही हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो अब थोड़ा सा पोर्शन इसका हमें लेना है और इसे इस तरीके से हथेलियों पर इसे चपटा सा इसे कर लेना है और इसी के अंदर हमें ये एक अंडे का टुकड़ा लेना है और इसमें ही डाल देना है और इसे अच्छी तरीके से हमें कवर कर लेना है। बिल्कुल इस तरीके से कि अंडे कहीं से भी दिखाई ना दे। अच्छे से इसे हथेलियों पर इस तरह करके एक रोल सा बना लेते हैं तो ये देखिए बढ़िया सा इसे मैंने एक रोल का शक्ल दे दिया है। ये देखिए बढ़िया सा हो गया है, तो इसे रख देते हैं। इसी तरीके से मैंने सारा जो है ये अंडे बनाकर तैयार कर लिए हैं और तेल मैंने यहाँ पे कढ़ाई में ले लिया है, इसे गर्म कर लिया है और अब एक एक करके इन पकौड़ों को इसमें ऐड कर देना है और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें फ्राई करना है ताकि कलर भी अच्छा आ जाए और अंदर से हमारे ये पकौड़े पक जाएं, कच्चे भी ना रहें। तो इस तरीके से इसे फ्राई करना है और अब इसमें देखिए इस तरह से चमचा घुमा लेते हैं और इसे पलट लेते हैं ताकि इवनली कलर सब पर आ जाए, हर तरफ से एक जैसे हो जाएं ये। तो ये देखिए पकौड़ों पे बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है। तो हमें एक एक करके इन पकौड़ों को इस तेल में से निकाल लेना है और बाकी बचे हुए पकौड़े भी हमें इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने प्लेटिंग कर ली है। मैंने इसे सर्व किया केचप के साथ, अपनी पसंदीदा चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। मैं अगर इसे आपको काट के दिखाऊं तो ये देखिए बढ़िया से ऊपर से ये कुरकुरे होते हैं, अंदर सॉफ्ट मुलायम और क्रीमी क्रीमी से हमारी इसकी जर्दी दिखाई दे रही है। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ नेक्स्ट।